नमस्कार, मेरा नाम है नील। Drishti IAS के EDITORIAL Analysis में आज आपका फिर से स्वागत है। आज का संपादकीय लिखा है भूपेंद्र यादव साहब ने, जो कि पर्यावरण मंत्री हैं, श्रम और रोजगार मंत्री भी हैं, लेकिन ये संपादकीय बतौर पर्यावरण मंत्री उन्होंने लिखा है। इसमें जिक्र हुआ है कि भारत की जो नेट ज़ीरो पर पहुंचने की राह है, वो भारत कैसे उस राह पर चलेगा, कैसे इस गोल को अचीव करेगा, कैसे इस गोल को प्राप्त करेगा। तो हम इस संपादकीय को इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि बतौर पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव साहब ने कुछ सात आठ जो कदम उनके मंत्रालय द्वारा उठाए गए हैं, बहुत महत्वपूर्ण कदम हैं, कई स्कीम्स हैं जो पिछले कुछ सालों में आई हैं, उनका, उनकी एक समरी यहाँ पर प्रेजेंट कर दी है। उन सात आठ स्कीम्स के लिए हम ये संपादकीय की चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि अदरवाइज जो बात कर रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर की क्या महत्ता है, उसके बारे में कोई बहुत महत्वपूर्ण बिंदु नहीं है, हालांकि हम उसकी चर्चा भी करेंगे। बट फिर भी मैंने ये इसलिए बता दिया कि उस समरी को आप कहीं पर बिंदुवार नोट कर सकते हैं, मैं बताऊंगा भी उसको इसी तरह से। चलिए अब बिंदुवार शुरू करते हैं। संपादकीय शुरू होता है इस बात के साथ कि दुनिया को अपने उस वादे पर खरा उतरने की ज़रूरत है जो पेरिस में पूरी दुनिया ने किया था। पेरिस समिट हुई थी सी ओ पी ट्वेंटी वन दो हज़ार पंद्रह में, फ्रांस के शहर पेरिस में हुई थी। वहाँ पर देशों ने क्या तय किया था कि हम कोशिश करेंगे कि सदी के अंत तक हम जो तापमान की वृद्धि है उसको दो डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा ना होने दें, नहीं तो हमारे सामने अस्तित्व का संकट होगा। उसके बाद संपादकीय कहता है कि ये करने के लिए हमें जल्द ही ग्लोबल नेट ज़ीरो पर पहुंचने की आवश्यकता है। अब नेट ज़ीरो बात हम बार-बार सुनते रहे हैं, बार-बार। क्या है नेट ज़ीरो? नेट ज़ीरो का मतलब ये नहीं है कि जो कार्बन का उत्सर्जन है वो बंद हो जाएगा। कार्बन का उत्सर्जन मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड गैस के रूप में होता है, तो ऐसा नहीं है कि उसका उत्सर्जन बंद हो जाएगा और हम उसे नेट ज़ीरो कहेंगे। नेट ज़ीरो में ज़ीरो से के बराबर ही महत्वपूर्ण नेट भी है, यानी जितना उत्सर्जन हो रहा होगा उतना ही उसका अवशोषण या एब्जॉर्प्शन भी हो रहा होगा। तो वो कैसे होगा हम जानते हैं, उसके कई तरीके। जो माइंस हैं धरती में, वहाँ पर कार्बन को वैज्ञानिक तरीकों से सीक्वेस्टर, अंग्रेजी में इसके लिए शब्द है सीक्वेस्टर किया जा सकता है, उसको एब्जॉर्ब किया जा सकता है, उसको सोखा जा सकता है। तो इस प्रकार से माइंस में सोखा जा सकता है, या जब हम वृक्षारोपण करते हैं तो वो भी एक प्रकार से कार्बन को सोखने का तरीका है, क्योंकि आप कार्बन को एक जगह पर रोक दे रहे हैं, उसको क्लाइमेट चेंज में कंट्रीब्यूट नहीं करने दे रहे हैं। तो ये है बेसिकली नेट ज़ीरो के गोल का मोटा मोटा मतलब। अब आगे बढ़ते हैं। तो संपादकीय आगे क्या कहता है कि इस बात को ध्यान में रखते हुए हाल ही में सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स की मीटिंग में प्रधानमंत्री मोदी साहब ने कुछ एम्बिशियस वादे किए हैं, कुछ बड़े वादे किए हैं। सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स क्या है, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, थोड़ी सी बात बता देते हैं। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कहा जाता है। उन्नीस सौ बानवे के अर्थ समिट के बाद से ये तय हुआ कि हर सब देश हर साल मिला करेंगे और पर्यावरण के मुद्दों पर चर्चा किया करेंगे, क्लाइमेट चेंज के मुद्दों पर चर्चा किया करेंगे। उसके लिए छब्बीसवां संस्करण हाल ही में स्कॉटलैंड के ग्लासगो शहर में हुआ था और वहाँ पर मोदी साहब ने भारत को रिप्रेजेंट किया, भारत की नुमाइंदगी की। वहाँ पे भारत की ओर से जो वादे किए गए उनको पंचामृत कहा गया। इस पंचामृत के बारे में भी हम जिक्र कर चुके हैं, लेकिन फिर भी ब्रीफली बहुत जल्दी जल्दी हम जिक्र कर लेते हैं, आप चाहें तो नोट्स बना सकते हैं। पंचामृत ने भारत ने पांच वादे किए अपनी तरफ से क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए कंट्रीब्यूशन के तौर पर। क्या थे वो पांच वादे? कि हम अक्षय ऊर्जा पर अपनी निर्भरता को पचास प्रतिशत तक ले आएंगे। कब तक? दो हज़ार तीस तक। रिन्यूएबल एनर्जी, अक्षय ऊर्जा हमारी टोटल एनर्जी नीड्स का, हमारी ऊर्जा ज़रूरतों का पचास प्रतिशत हिस्सा पूरा कर पाएगी दो हज़ार तीस तक, पहला वादा। दूसरा वादा क्या था कि non fossil fuel, fossil fuel जैसे कोयला आधारित जो परियोजनाएं हैं उससे इतर, यानी पनबिजली आधारित परियोजनाएं, दूसरी रिन्यूएबल परियोजनाएं, यानी कि non fossil fuel, non fossil fuel वाली जो ऊर्जा है हमारी, उस पर भी हमारी कितनी कैपेसिटी हो जाएगी? पाँच सौ गीगावाट कैपेसिटी हो जाएगी हमारी दो हज़ार तीस तक। आप याद कर सकते हैं कि इसका पुराना वादा जो था वो था कि दो हज़ार बाईस तक हम एक सौ पिछहत्तर गीगावाट कर लेंगे, तो अब इस वादे को बढ़ा दिया गया है, दो हज़ार तीस तक हमें पाँच सौ गीगावाट करना है। कई बार इस वादे को बढ़ाया गया क्योंकि भारत ने उदाहरण के तौर पे सौर ऊर्जा में बहुत प्रगति की है और इसके चलते हम इस वादे को पूरा करने की ओर हैं। हमने इस वादे को अपने लक्ष्य को ही बढ़ा दिया है, एम्बिशियस लक्ष्य बना लिए हैं। तीसरा वादा क्या था कि जो कार्बन का कार्बन का उत्सर्जन है वो भी हम कम करेंगे। कितना कम करेंगे? एक बिलियन टन कम कार्बन उत्सर्जन करेंगे दो हज़ार तीस तक। तो देखते जाइए दो हज़ार तीस के कितने टारगेट हैं। तीन टारगेट अब तक हो चुके हैं पंचामृत में। चौथा टारगेट क्या था कि अर्थव्यवस्था की जो कार्बन इंटेंसिटी होती है, अब आप पूछेंगे कि क्या होती है कार्बन इंटेंसिटी, इसकी परिभाषा क्या है, मैं बताऊंगा। पहले हम लक्ष्य को जान लेते हैं। अर्थव्यवस्था की कार्बन इंटेंसिटी को 45% तक कम करना है। अब जानते हैं इसका अर्थ। कार्बन इंटेंसिटी मतलब होता है कि पर यूनिट जीडीपी, प्रति इकाई जीडीपी आप कितना कार्बन का उत्सर्जन करते हैं, उसको कहा जाता है कार्बन इंटेंसिटी। तो भारत ने वादा किया है कि वो 45% तक इसमें कमी लाएगा। कब तक कमी लाएगा ये भी 2030 तक। तो चार वादे हैं 2030 तक पूरे करने हैं। और पांचवा वादा भारत ने किया कि हम भी नेट ज़ीरो हो जाएंगे। नेट ज़ीरो की परिभाषा अब आप, अब आप जान चुके हैं, हम भी नेट ज़ीरो हो जाएंगे 2070 तक। तो ये पांच वादे थे जिनको पंचामृत कहा गया। अब संपादकीय अगली महत्वपूर्ण बात करता है कि भारत का वैसे तो कंट्रीब्यूशन अगर आप पर कैपिटा देखें ग्लोबल वार्मिंग में, प्रति व्यक्ति जो कंट्रीब्यूशन है प्रदूषण में वो काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी भारत ने अपनी जिम्मेवारी निभाते हुए, उससे मुंह ना छुपाते हुए बड़े वादे, एम्बिशियस वादे किए हैं। साथ ही भारत का ये भी मानना है, और भारत ने चाहे सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स हो चाहे तमाम दूसरे मंच हो, वहाँ से बोला है जो विकसित देश हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनको ज़्यादा रोल निभाना चाहिए क्लाइमेट चेंज से लड़ाई करने में। क्यों निभाना चाहिए? तीन कारण हैं उसके। उनके पास हाई कैपेसिटी है, यानी उनके पास वो सब तरीके, औजार, तकनीक मौजूद है जिसका इस्तेमाल करके वो बेहतर तरीके से क्लाइमेट चेंज से लड़ सकते हैं। उनके पास वो तकनीकें हैं। हम अभी भी विकास की दौड़ में थोड़ा पीछे हैं और ऐसे में हम डिपेंडेंट हैं कुछ पुरानी तकनीकों पे, लेकिन जो विकसित देश हैं वो इस मामले में आगे हैं, इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। दूसरा कि सबसे ज़्यादा रोल भी उन्होंने ही निभाया है दुनिया को आज स्थिति में पहुंचाने के लिए, तो इस चलते भी उनको जिम्मेदारी उठानी चाहिए। और तीसरा कि आज भी उनके यहाँ जो पर कैपिटा एमिशन है, प्रति व्यक्ति जो उत्सर्जन है, हमने बात की कि भारत में वो बहुत कम है, वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि लाइफस्टाइल बहुत उन्नत है। उन्नत लाइफस्टाइल की एक कीमत ये भी है कि वो प्रकृति के अत्यंत दोहन पर आधारित होता है। तो इन तीन कारणों के चलते भारत का मानना है कि विकसित देशों को इसमें पहल करनी चाहिए बाकी देशों से ज़्यादा। बट बहरहाल भारत ने अपने खुद के कदम भी उठाए हैं जिनका हमने जिक्र किया। उसके बाद अब हम देखते हैं कि संपादकीय आगे क्या कहता है। संपादकीय कहता है, कुछ बातों को दोहराएगा कि देखिए हमने 175 गीगावाट का वादा किया था कि हम 2022 तक अचीव कर लेंगे। हमने ये वादा पेरिस में किया था, हमने इस वादे को बढ़ा दिया, पहले 450 गीगावाट तक बढ़ाया और अब हम वादा करके आए हैं ग्लासगो में 2030 तक कितना 500 गीगावाट अक्षय ऊर्जा से पैदा करेंगे। इसके अलावा दोहरा रहे हैं वो उन चीज़ों को कि 50% कैपेसिटी हमारी नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से रहेगी।
तो इस तरह की बातों को दोहराया गया है, इस तरह की बातें हम कर चुके हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि हमने एनर्जी की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए, अब स्कीम्स की बात शुरू हो गई कि एनर्जी की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए हमने कई स्कीम्स शुरू की है। पहली स्कीम जिसका वो जिक्र कर रहे हैं वो है perform achieve and trade scheme. इसकी स्कीम को पैट स्कीम भी कहा जाता था। पैट स्कीम बेसिकली एक मार्केट आधारित स्कीम थी जिसमें इंडस्ट्रीज़ को, तेरह बड़ी इंडस्ट्रीज़ को जहाँ पे ज़्यादा ऊर्जा की खपत होती है, जैसे रेलवे, खाद, आयरन और स्टील, उस प्रकार की इंडस्ट्रीज़ में ये स्कीम लागू की गई थी। पहली बार बहुत पहले इसकी लागू की गई थी 2008 में। उसके बाद इसका दूसरा संस्करण भी आया 2016 में। स्कीम क्या कहती थी कि सर्टिफिकेट जारी करती थी, एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट, एसर्ट्स कहा जाता था उनको। तो जो इंडस्ट्रीज़ हैं जो अपने कार्बन के उत्सर्जन को कम कर रही हैं, अपने टारगेट्स को अचीव कर रही हैं, उनको ये सर्टिफिकेट मिलता था। और जो इंडस्ट्रीज़ अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाती थी वो इस सर्टिफिकेट को खरीद सकती थी। तो आपको थोड़ा-थोड़ा क्योटो प्रोटोकॉल के अंदर जो कार्बन क्रेडिट का मैकेनिज्म था, ये कुछ-कुछ उस प्रकार की स्कीम थी। तो ये कह रहे हैं कि हमने पैट स्कीम के तहत पाया, हमने जो तेरह बड़ी इंडस्ट्रीज़ थी उनको एनर्जी एफिशिएंसी के मार्ग पर भेजा और इस प्रकार हमने कार्बन उत्सर्जन में कमी पाई। अब देखिए, अब इसमें डेटा है कि नौ करोड़ टन, लेकिन उस 92 मिलियन टन, इस डेटा को हम याद नहीं रख पाएंगे। तो याद रखिए कि हमने कार्बन उत्सर्जन में कमी के लिए एक बड़ी स्कीम हो गई हमारे पास, पैट स्कीम। इसके अलावा भारत हाइड्रोजन एनर्जी मिशन पे भी काम कर रहा है, उसकी चर्चा हम डिटेल में पहले भी कर चुके हैं। अगर हाइड्रोजन जो है वो पानी से निकाला जा रहा है, यानी बिल्कुल साफ तरीके से निकाला जा रहा है, तो उसको हम ग्रीन हाइड्रोजन कहते हैं। ये सबसे अच्छा तरीका माना जाता है, साफ तरीका माना जाता है। एक दूसरा तरीका होता है ग्रे हाइड्रोजन, जिसमें नेचुरल गैस का इस्तेमाल किया जाता है। ये बनिस्बत थोड़ा कम अच्छा तरीका माना जाता है क्योंकि इसमें थोड़ा पॉल्यूशन तो होता ही है। फिर भी हाइड्रोजन जो है वो अपने आप में बहुत साफ ऊर्जा का स्रोत है। तो बड़ी बात क्या है कि भारत ने हाइड्रोजन एनर्जी मिशन भी अनाउंस किया हुआ है, जिसमें ग्रे हाइड्रोजन और ग्रीन हाइड्रोजन की बात हो रही है। तो हमने अभी तक दो बातें जानी, एक हमने जाना ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में, दूसरा हमने जाना पैट स्कीम के बारे में, परफॉर्म अचीव एंड ट्रेड। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे वो कहते हैं कि भारत ने फेम स्कीम भी लॉन्च की ई मोबिलिटी के लिए, यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लाने के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा देने के लिए। तो हमें यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा देने के लिए फेम स्कीम लॉन्च की गई। इसके बारे में भी हम बहुत डिटेल में तो नहीं जाएंगे, दो तीन बातें जान लेते हैं। पहली बार इसको लॉन्च किया गया 2015 से 19 के बीच, इसका दूसरा संस्करण लॉन्च किया गया 2019 से 22 के बीच। दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है कि इसका जो मंत्रालय है वो है भारी उद्योग मंत्रालय, ministry of heavy industries and public enterprises. ये बात भी आप ध्यान में रख सकते हैं। पूरा ध्यान क्या था कि faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicle. तो हाइब्रिड व्हीकल्स की भी बात थी, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की भी बात थी। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हम जानते हैं जो बैटरी पे चलती हैं, खास तौर पे लिथियम आयन बैटरी, लेकिन दूसरी बैटरीज का इस्तेमाल भी हो सकता है। वहीं दूसरी ओर हाइब्रिड व्हीकल में दोनों प्रकार की सुविधाएं होती हैं, यानी वो ईंधन पे भी चल सकता है और बैटरी आधारित ऊर्जा पर भी। तो इसके प्रमोशन के लिए भारत सरकार द्वारा फेम स्कीम लॉन्च की गई। इसमें कस्टमर और कंपनी दोनों के लिए ही कई सारे, कई सारी योजनाएं हैं, कई छूटों का प्रावधान है, जिससे कि लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल की ओर स्विच करें। इसके बाद वो कहते हैं कि और हमने एनर्जी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए या मौसमी बदलाव पर काबू करने के लिए क्या किया, तो हमने अगला कदम जो उठाया वो था कि हम भारत स्टेज 4 से सीधे भारत स्टेज 6 नॉर्म में आ गए। बेसिकली ये बताता है कि इंजन बेहतर तैयार है प्रदूषण पर काबू करने के लिए। भारत को बी एस सिक्स नॉर्म्स 2024 में लागू करने थे, लेकिन भारत ने अपनी गंभीरता दिखाते हुए 2020 में ही इनको लागू कर दिया। पांचवा कदम क्या उठाया गया है कि एक तो वॉलंटरी व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी लाई गई, यानी कि वॉलंटरी व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी, आप पुरानी गाड़ियों के निस्तारण के लिए, आपकी पुरानी गाड़ियों के निस्तारण के लिए एक पॉलिसी लाई गई। अब पुरानी गाड़ी तो कोई बात नहीं हुई, एक साल पुरानी गाड़ी भी पुरानी होती है और 10 साल भी। इसमें परिभाषा दी गई कि 15 साल और 20 साल, 15 साल कॉमर्शियल व्हीकल के लिए जो किसी भी बिजनेस से जुड़े व्हीकल हैं उनके लिए 15 साल, जिनको आप पहचानते हैं पीली नंबर प्लेट से, मुख्यतः वो होते हैं कॉमर्शियल व्हीकल। और जो निजी आ, निजी गाड़ियां हैं उनके लिए ये उम्र 20 साल रखी गई। तो 15 साल और 20 साल बाद गाड़ियों का एक कंपलसरी फिटनेस टेस्ट होगा और अगर वो पास नहीं होती हैं तो फिर उनको स्क्रैप किया जाएगा, एक प्रकार से रिसाइकलिंग के लिए भेजा जाएगा। इसके बदले लोगों को उसके शोरूम प्राइस की 5% कीमत मिलेगी और नई गाड़ी खरीदने पर भी कुछ छूट वगैरह का प्रावधान होगा। इस तरह की बात की गई व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी के लिए। आप बोलेंगे इसका प्रदूषण से क्या ताल्लुक, तो देखिए एक ताल्लुक तो सीधा-सीधा प्रदूषण से है कि पुरानी गाड़ियां जो हैं उनके इंजन पुरानी तकनीक पर आधारित होते हैं, ज़्यादा प्रदूषण करते हैं। दूसरा ये अर्थव्यवस्था से भी जुड़ा है कि अगर पुरानी गाड़ियां सड़कों सड़कों से हटेंगी तो कंजेशन कम होगा, सड़कें ज़्यादा मुक्त होंगी, तो ज़्यादा आसानी से, निर्बाध तरीके से ट्रांसपोर्ट चल पाएगा और साथ ही नई गाड़ियों के लिए डिमांड भी बढ़ेगी। तो देख रहे हैं इसके कई आयाम हैं इस योजनाओं के, इस योजना के दो आयाम सीधे सीधे पर्यावरण से जुड़े हैं। इसके अलावा अगला कदम क्या उठाया गया कि भारतीय रेल ने ये तय किया है कि 2023 तक उसके सारे जो रूट हैं, ब्रॉड गॉज रूट, दो तरह के रूट होते हैं, जो पतली पटरियां होती हैं, ये बहुत कम जगहों पे भारत में है, लोकल रूट जिनको नैरो गॉज कह, गॉज कहते हैं, वो हैं, और ज़्यादातर जो रूट्स हैं वो ब्रॉड गॉज रूट है। तो सारे ब्रॉड गॉज रूट को 2023 तक उसको बिजली आधारित कर दिया जाएगा, कंप्लीट इलेक्ट्रिफिकेशन उसका हो जाएगा। तो ये छठवां कदम उठाया गया है। इसके अलावा दो और बड़े कदमों की बात की गई है जिनकी चर्चा पूरे विश्व के स्तर पे हुई। दो कारणों से हुई, क्योंकि ये कितनी छोटी आम बातें भी थी और साथ ही इनका जो फलक था, इनका जो विस्तार था वो कितना बड़ा था, कितना विस्तृत था। वो दो कदम कौन से थे? तो प्रधानमंत्री की उज्ज्वला योजना जो थी, जिसके तहत लगभग 9 करोड़ घरों में, 9 करोड़ गृहस्थियों में 8.8 करोड़ हाउस होल्ड्स में एलपीजी कनेक्शंस पहुंचाए गए, जिससे कि वो जो दूसरे स्रोत हैं ऊर्जा के, जैसे लकड़ी, कोयला, उपला, उस सब से दूर होकर एलपीजी जो कि एक साफ ईंधन माना जाता है, इसकी ओर वो घर स्विच कर सकें। तो ये किया गया। देखिए, इन सब योजनाओं के अपने क्रिटिक हो सकते हैं। हम बात कर रहे हैं कि हमने योजनाएं क्या उठाई, क्रिटिक उसके बाद आता है, कदमों के बाद उसमें सुधार की गुंजाइश आती है। तो उस ओर हम नहीं जाएंगे, हम केवल कदमों की बात करेंगे। सातवां कदम हमने क्या बात की? उज्ज्वला योजना की। उज्ज्वला योजना के साथ ही एक दूसरी योजना का भी जिक्र हो ही आता है, वो है उजाला योजना। तो प्रधान उजाला योजना के अंतर्गत क्या किया गया? उजाला योजना के अंतर्गत एलईडी बल्ब बांटे गए। कितने बल्ब बांटे गए? लगभग 36 करोड़ बल्ब, 36.7 करोड़ बल्ब पूरे देश में बांटे गए। तो एलईडी बल्ब क्योंकि बहुत कम ऊर्जा की खपत करते हैं, उतनी ही रोशनी देने के लिए दूसरे बल्बों के बरक्स जैसे टंगस्टन फिलामेंट बल्ब, वो अधिक ऊर्जा की खपत करता है। तो इन योजनाओं को लागू करके भी, इन आठ योजनाओं को लागू करके हम देखते हैं कि भारत ने ऑलरेडी अपने कार्बन एमिशन इंटेंसिटी, आप फिर से पूछेंगे कार्बन इंटेंसिटी क्या होता है, इस बार मैं कहूँगा कि हम पहले बता चुके हैं, जाकर देखिए। कार्बन इंटेंसिटी यानी कि पर यूनिट जीडीपी, प्रति इकाई जीडीपी हम कितना कार्बन उत्सर्जन कर रहे हैं, वो है कार्बन इंटेंसिटी। भारत ऑलरेडी 2005 से 2016 के बीच इसमें 24% की कमी कर चुका है। हमने पहले अपना टारगेट दिया था कि 2030 तक हम 33 से 35% की कमी कर लेंगे, क्योंकि अभी 2021-22 तक ही हमने चौबीस प्रतिशत अचीव कर लिया, बल्कि 2016 में ही चौबीस प्रतिशत अचीव कर लिया, तो अब हमने अपने लक्ष्य को बढ़ा दिया है और हमने कहा है, याद हो अगर आपको, पंचामृत के लक्ष्यों में एक लक्ष्य ये भी है कि 45 प्रतिशत हम इसको कम कर देंगे अपनी कार्बन एमिशन इंटेंसिटी को। तो ये आठ कदम आपको ध्यान रखने हैं, ये महत्वपूर्ण कदम थे। उसके बाद संपादकीय में बहुत महत्वपूर्ण बातें नहीं हैं। वो कहते हैं कि हमें प्राइवेट सेक्टर के सपोर्ट की ज़रूरत होगी सरकारों को इस गोल को पाने के लिए। कई एंटरप्राइज इस पर आगे बढ़ भी रहे हैं। वो कहते हैं कि इस एंटरप्राइज में महज ये बात नहीं है कि ये हरित या ग्रीन सॉल्यूशंस की तरफ बढ़ना, हरित उपायों की तरफ बढ़ना महज उनकी उन पर एक बंधन नहीं है, बल्कि उनके समक्ष, इंडस्ट्रीज़ के समक्ष, प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ के समक्ष ये संक्रमण काल जो है, ट्रांजिशन काल जो है, एक मौका भी है। मौका के सेंस में हम कभी और इसका जिक्र करेंगे कि जिस प्रकार से अलग-अलग टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस हो रहे हैं, कहा जा रहा है क्रिप्टो की दुनिया या ब्लॉकचेन की दुनिया में आगे बहुत सारी एक नई अर्थव्यवस्था का उदय होगा। ऐसे ही कहा जा रहा है कि ग्रीन सेक्टर जो है, अक्षय ऊर्जा स्रोतों का जो सेक्टर है, ये भी आने वाले समय के बड़े क्षेत्रों में से, बड़े सेक्टर्स में से एक है जहाँ पर अर्थव्यवस्थाएं ग्रो कर सकेंगी। तो एक बात तो ये हो गई। इसके बाद मंत्री साहब आगे कहते हैं कि सर्विस सेक्टर जो है वहाँ पर कंपनियों के लिए आसान होता है ग्रीन ऊर्जा की तरफ शिफ्ट कर जाना। उदाहरण के तौर पे वो ऐसी ऊर्जा को आसानी से खरीद सकते हैं जो फॉसिल फ्यूल से नहीं आ रही, अक्षय ऊर्जा स्रोतों से आ रही हैं। लेकिन असल दिक्कत किन के लिए आती है? आगे कहते हैं कि असल दिक्कत उनके लिए आती है जो आज भी मुख्यतः कोयले जैसी ऊर्जा पर आधारित है, जिसको पुरातन ऊर्जा माना जाने लगा है, नुकसानदायक ऊर्जा माना जाने लगा है। तो ऐसे में वो कहते हैं कि प्राइवेट कंपनीज को ध्यान देना चाहिए कि वो इस चैलेंज को कैसे पार करेगी, इस चुनौती को कैसे पार करेगी। अब पहली महत्वपूर्ण बात एडिटोरियल के दूसरे हिस्से में, पहले हिस्से में तो कई महत्वपूर्ण बातें थी, दूसरे हिस्से में अब तक खास महत्वपूर्ण बातें नहीं थी। पहली महत्वपूर्ण बात क्या आती है कि भारत का जो सीमेंट सेक्टर है, बड़े सेक्टर्स में से आता है, कोर सेक्टर्स में से माना जाता है, सीमेंट सेक्टर ने कई ऐसे कदम उठाए हैं कम कार्बन उत्सर्जन वाले तरीकों के लिए, जो सारी इंडस्ट्रीज़ के लिए एक प्रकार से इंस्पिरेशन का कार्य कर सकते हैं कि कैसे हमें अपने ऐसे तरीके आजमाने हैं, ऐसे तरीके को फॉलो करना है जिससे कि हम कम से कम कार्बन उत्सर्जन करें। वो तरीके क्या हैं? वो तरीके बहुत महत्वपूर्ण नहीं हैं। मैकिन्से का आर्टिकल पढ़ा गया और उन कुछ जो इस सर्विस, इस सेक्टर के इंपॉर्टेंट कंपनीज हैं उनके भी कुछ आर्टिकल्स देखे। कुछ टेक्निकल बातें हैं, खास तरह के किल्न्स का इस्तेमाल हो रहा है, कुछ रॉ मटेरियल में बदलाव हुए हैं। वो टेक्निकल जानकारियाँ हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण क्या है कि सीमेंट सेक्टर को मंत्री महोदय खुद कह रहे हैं कि वो अग्रणी साबित हुआ है। वो भले ही आमतौर पर निर्भर रहा है।
कोल जैसे ऊर्जा स्रोतों पर, लेकिन उसने कुछ ऐसे कदम उठाए हैं कि वहाँ से जो कार्बन का उत्सर्जन है उसमें कमी देखने को मिली है। तो इस प्रकार से वो कहते हैं कि इसको आधार बनाकर हम कह सकते हैं कि भारत को आगे बढ़ना होगा, सरकारी योजनाएं एक ओर चलेंगी, लेकिन साथ ही प्राइवेट सेक्टर को भी अपना जो हिस्सेदारी है इस लक्ष्य को प्राप्त करने में वो निभाना होगा, तभी हम एक बेहतर भारत और बेहतर दुनिया के निर्माण में अपना योगदान दे पाएंगे। तो ये था आज का संपादकीय। मुझे उम्मीद है आपने इससे महत्वपूर्ण बिंदु नोट कर लिए होंगे। आपके सुझाव आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। कल मिलते हैं नए एडिटोरियल्स के साथ। नमस्कार।